हेलो दोस्तों, basic electrical channel के अंदर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको ये बताऊंगा कि मान लीजिए हमें किसी फैक्ट्री के लिए कैपेसिटर पैनल तैयार करना है, या फिर मान लीजिए कि कितने किलो वाट पर कितने केवीआर लगाते हैं। जी हाँ, थ्योरी क्या है, 75%। दोस्तों, मैं जहाँ पर काम करता हूँ, ठीक है, उसका लोड कितना है, तीन सौ छियासठ किलो वाट। कितना पावर फैक्टर चाहिए? जी हाँ, जीरो पॉइंट निन्यानवे। तो हमारे यहाँ जो रिले लगी हुई है वो एच पी एल की रिले लगी हुई है। जी हाँ, चौदह स्टेप की रिले लगी हुई है। अब बात करते हैं कि तीन सौ छियासठ किलो वाट का लोड है, ठीक है, और कितने के वी आर लगाएंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे ट्रांसफार्मर की। दोस्तों, ट्रांसफार्मर पर डायरेक्ट एक के वी आर को लगाया जाता है। वो क्यों लगाया जाता है? मान लीजिए
हमारी फैक्ट्री नहीं चल रही है,
ठीक है, सिर्फ और सिर्फ ट्रांसफार्मर चल रहा है, खाली ट्रांसफार्मर भी पावर फैक्टर को बिगाड़ देता है, इसलिए केवीआर को डायरेक्ट ट्रांसफार्मर के साथ जोड़ा जाता है। तो लीजिए दोस्तों, जो हमारे पास पावर फैक्टर है, ठीक है, एच पी एल की रिले है, चौदह स्टेप की रिले है। एक नंबर कंडक्टर पर दस का के वी आर लगता है, दो पर दस का, और तीन पर बारह का, और चार नंबर पर बारह के वी आर, और पाँच नंबर पर पंद्रह का के वी आर. धीरे धीरे ये इस क्रम में के वी आर लगाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद थ्योरी क्या है? जी हाँ, सेवेंटी फाइव परसेंट, तीन सौ छियासठ किलो वाट का लोड है हमारी फैक्ट्री का, ठीक है, उसका सेवेंटी फाइव परसेंट कितना हुआ, दो सौ चौहत्तर पॉइंट पाँच। और टोटल के वी आर कितने लगे हुए हैं? जी हाँ, दो सौ चौहत्तर के वी आर लगे हुए हैं। फुल लोड का सेवेंटी फाइव परसेंट के वी आर लगाया जाता है। अगर दोस्तों पावर फैक्टर तब भी पूरा नहीं होता तो आपका जो बाहर मीटर लगा हुआ है ना, जिसके अंदर हम रीडिंग लेते हैं, ठीक है, वो मीटर आपको खुद बता देगा। जी हाँ, जैसे इस पर लिखा हुआ है सात के वी आर, यानी कि सात का के वी आर ये और मांग रहा है। जब सात का के वी आर और लग जाएगा तब ये बिल्कुल पूरा जीरो पॉइंट निन्यानवे पावर फैक्टर हमारा हो जाएगा। उम्मीद है कि दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि कितने किलोवाट पर कितने का के वी आर लगाया जाता है।